Hello everybody, welcome to my channel, myself Akshada. So जैसा कि हम digestion and Absorption chapter complete करने वाले थे, कल जो है वो कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से हम कंप्लीट नहीं कर पाए, लेकिन कल हमने बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल टाइम स्पेंड किया साथ में और बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। I hope आपको उस सारी बातों से हेल्प मिली होगी। ठीक है, आज हम digestion and Absorption chapter complete करेंगे इन one shot, फटाफट से चालू करते विदाउट वेस्टिंग टाइम। ठीक है, तो digestion it's a process of hydrolysis. Hydro मतलब वाटर होता है और लाइसिस मतलब ब्रेक डाउन। ठीक है, जहाँ पर भी आपको लाइसिस वर्ड दिखे मतलब वहाँ पर ब्रेक डाउन हो रहा है, राइट। फूड जो है वो हमारे लाइफ की बहुत ही ज़्यादा basic requirement all the living organism. हमारे लिविंग के लिए फूड जो है बहुत ही ज़्यादा बेसिक रिक्वायरमेंट है, जो कि हमारे बॉडी को क्या प्रोवाइड करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है, ऑर्गेनिक मटेरियल प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में growth and repair of tissues continuously होते हैं। ठीक है, ग्रोथ एंड रिपेयर कंटिन्यूसली होते हैं। अगर हमारे बॉडी में कहीं कट या इंजरी हो जाती है तो फूड जो कि हमारे बॉडी को रिपेयर करने की क्षमता रखता है, रिपेयर, रिपेयर करने की कैपेसिटी रखता है, उसकी वजह से हीलिंग जल्दी हो जाएगी। ठीक है, अब ये, अ, मेजर कंपोनेंट्स ऑफ फूड क्या है, हम हमारे डेली लाइफ में सबसे ज़्यादा मेजर कंपोनेंट क्या यूटिलाइज करते हैं, that is the carbohydrate, protein, fats और स्मॉल क्वांटिटी में विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन मेजर कंपोनेंट्स क्या क्या है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट को जब हम ब्रेक डाउन कर, हमारा बॉडी ब्रेक डाउन करता है, उसको कट करता है, तो उससे एनर्जी जो है निकलती है। इसीलिए मेजर कंपोनेंट्स ऑफ फूड क्या है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स एंड फैट्स है और स्मॉल क्वांटिटी में विटामिन्स और मिनरल्स की हमारे बॉडी को ज़रूरत है। ये तो हो गया फूड के बारे में। वाटर क्या है, water is the metabolic process. ठीक है, वाटर क्या एक मेटाबॉलिक प्रोसेस है जो कि हमारे बॉडी को डिहाइड्रेट होने से बचाता है। जहाँ पर पानी की कमी, जब हमारे बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, ठीक है, when there is shortage of water in our body, उस टाइम पर हमारे बॉडी में डिहाइड्रेशन होता है और वाटर क्या करता है, ये प्रिवेंट करता है dehydration of the body. As we know that हमारी ह्यूमन बॉडी जो है वो सेवेंटी परसेंट वाटर से मिलकर बनी हुई है। अगर वाटर हमारे बॉडी में नहीं रहेगा तो हमारी बॉडी सूखने लगेगी, रूखी हो जाएगी, इसीलिए पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए। अब तो गर्मी भी आ रही है। नेक्स्ट पॉइंट है bio macromolecules in food can not be utilised in the original form. ऐसा क्यों बोला जा रहा है? हम खाना खाते हैं, ठीक है, तो हम जो खाना खाते हैं पहले माउथ के अंदर जाता है और टीथ की वजह से मैस्टिकेशन होता है और मैस्टिकेशन में क्या होता है, फूड जो है वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाते हैं, ब्रेक डाउन हो जाते हैं। जब ये फूड स्टमक के अंदर जाता है, do you think कि वहाँ पर हमारा फूड ऐसे ही यूटिलाइज हो जाता है? नहीं, वहाँ पर भी फूड जो फूड पार्टिकल्स जो है, जो छोटे-छोटे इसमें पहले ही टूट गए, अब और उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में ब्रेक डाउन करेंगे ताकि हमारा बॉडी और ज़्यादा इजीली इसको एब्जॉर्ब कर सके, पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर सके। इसीलिए जो बायो मैक्रो, मैक्रो आ रहा है मतलब कि बड़े-बड़े जो मॉलिक्यूल्स है फूड के, वो can not be utilise in the original form, वो ओरिजिनल फॉर्म में यूटिलाइज नहीं हो सकते हमारे बॉडी में, इसीलिए उसको क्या करना पड़ेगा, ब्रेक डाउन करना पड़ेगा। तो बेसिकली यहाँ पर दो मेथड्स है, एक तो केमिकल मेथड, एंजाइम्स वगैरह यहाँ पर आएगी जिसकी वजह से फूड डाइजेस्ट होगा, पूरी तरीके से ब्रेक डाउन होगा ताकि यूटिलाइज कर सके उसके सारे न्यूट्रिएंट्स को। और दूसरा है मैकेनिकल, मैस्टिकेशन के थ्रू हम फूड को खाते हैं तो मैस्टिकेशन के थ्रू उसको ब्रेक डाउन करते हैं माउथ के अंदर, तो ये मैकेनिकल प्रोसेस हो गया। तो केमिकल और मैकेनिकल प्रोसेस के थ्रू हम यहाँ पर उसको ब्रेक डाउन करते हैं सिंपल सब्सटेंस के अंदर ताकि वो इजीली डाइजेस्ट हो सके और उसमें से प्रॉपरली यूटिलाइज हो सके हमारे बॉडी के अंदर, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम, अब डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पर दो चीज़ें कंटेन करती है, that is the alimentary canal जो कि एक पाइप लाइक सिस्टम बोल सकते हैं, स्टार्ट होती है फ्रॉम एसोसिएटेड ग्लैंड्स प्रेजेंट है जो कि हेल्प करते हैं digestion में of the food in the alimentary canal. Easily digest करने के लिए एसोसिएटेड ग्लैंड्स एंजाइम्स रिलीज करते हैं ताकि फूड डाइजेस्ट हो जाए। ये कुछ, अ, लेयर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं ग्लैंड्स और एंजाइम्स वगैरह, डाइजेस्टिव एंजाइम्स वगैरह सिक्रीट करते हैं जो कि हेल्प करता है इन digestion. तो एलिमेंट्री कैनाल की बात करते हैं, स्टार्टिंग होती है इसकी एंटीरियर ओपनिंग, ऊपर की ओपनिंग जो एंटीरियर ओपनिंग माउथ है, माउथ के बाद फेर्निक्स आता है, then oesophagus, then stomach, then small intestine, large intestine and the posterior opening that is anus, ठीक है। इस तरीके से ये एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट होता है और पूरा जो है यूटिलाइज करने की कोशिश करता है फूड को ताकि एनर्जी प्रोवाइड हो सके हमारे बॉडी को, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है टंग। स्टार्ट मतलब हर एक ऑर्गन के बारे में हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या होता है एलिमेंट्री कैनाल के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं टंग से। टंग जो है एक फ्रीली मूवेबल मस्क्यूलर ऑर्गन है। ये क्या है? फ्रीली मूवेबल मस्क्यूलर ऑर्गन जो कि अटैच है to the floor of the cavity by frenulum. तो ये अगर हम उल्टी साइड से देखें, टंग को नीचे की तरफ से देख रहे हैं, ठीक है, तो ये यहाँ पर ओरल कैविटी है और यहाँ पर ये टंग है, नीचे की तरफ से देख रहे हैं, और ये टंग जो है फ्रेन्यू, this is what, this is frenulum जो मैं बना रही हूँ बीच में डंडी, दैट इज़ द फ्रेन्यूलम। और ये फ्रेन्यूलम से अटैच है ओरल कैविटी से। आपने देखा होगा कि आप टंग जो है कभी भी बाहर निकल के गिर नहीं जाती है, राइट। तो फ्रेन्यूलम से, क्योंकि ये ओरल कैविटी के अंदर फ्रेन्यूलम से अटैच्ड है, तो ये वर्ड याद रखना, बहुत बार नीट में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि ओरल कैविटी के अंदर टंग किससे अटैच्ड है, ठीक है, तो it is attach to the frenulum. अब अगर हम बात करें इसके पापिलास के बारे में, ठीक है, तो पापिलास जो यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं टंग के ऊपर, दिस इज टंग। अब हम ऊपर की तरफ से देख रहे हैं, एक्चुअल टंग।
होते हैं circumvallate papilla, fungiform papilla, filiform papilla, ठीक है, एक और पापिला होता है। तो ये पापिला जो है इस तरीके से अरेंज होते हैं। ये सल्कस यहाँ पर, यहाँ पर जो एक सल्कस टर्मिनलिस होते हैं और यहाँ से जस्ट आगे सल्कस टर्मिनलिस के आगे यहाँ पर सर्कम वेलवेट पापिला जो है वो प्रेजेंट होता है, जो कि eight to ten in number होते हैं, सर्कुलर फॉर्म में होते हैं। और यहाँ पर सर्कम वेलवेट पापिला के पास सबसे ज़्यादा टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फंजी फॉर्म जो है यहाँ पर बॉर्डर के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, टंग के पूरे बॉर्डर के ऊपर प्रेजेंट होते हैं फंजी फॉर्म पापिला। यहाँ पर इतने टेस्ट बड्स नहीं होते, कुछ टेस्ट बड्स जो है वो फिलीफॉर्म पापिला सरफेस के ऊपर मैक्सिमम एरिया में यहाँ पर, अ, फिलीफॉर्म पापिला प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पर कुछ टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं और कुछ टेस्ट बड्स जो है वो फंजी फॉर्म में भी प्रेजेंट होते हैं। इस तरीके से यहाँ पर टेस्ट बड्स प्रेजेंट है जो कि हेल्प करते हैं इन द टेस्ट सेंसेशन, जो कि हमारे बॉडी को, माइंड को टेस्ट सेंसेशन पहुँचाते हैं, जो कि प्रेजेंट होते हैं on the surface of the tongue which bears the taste buds, और यहाँ पर जो ये टेस्ट बड्स कंटेन करते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है माउथ, ठीक है। अब ये हो गया माउथ, अ, टंग के बारे में। अब हम बात करते हैं माउथ के। उसके पहले हम बात करेंगे कि this process of conversion of, या ये पॉइंट हमारा रह गया यहाँ पर कि ये जो कन्वर्जन होता है कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस का into the simple absorbable form, हम क्या कर रहे हैं हमारे बॉडी के अंदर मैस्टिकेशन के थ्रू उसको ब्रेक डाउन कर रहे हैं सिंपल फॉर्म में, ठीक है। फिर ये स्टमक तक पहुँच रहा है, वहाँ पर कुछ एंजाइम्स प्रेजेंट है वो और उसको ब्रेक डाउन कर रहा है सिंपल फॉर्म में। तो इस तरीके से क्या प्रोसेस हो रही है यहाँ पर कि जो कन्वर्जन हो रहा है कॉम्प्लेक्स फूड का into the simple absorbable form, and this process is called as the digestion. इस प्रोसेस को digestion बोला जाता है जब यहाँ पर कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस का कन्वर्जन होता है into the simple absorbable form. Basically as we told that digestion system जो है वो दो मेथड से चलता है, एक तो मैकेनिकल मेथड जिसके अंदर मैस्टिकेशन के थ्रू हम फूड पार्टिकल्स को सिंपल फॉर्म के अंदर ब्रेक डाउन करते हैं, स्मॉल पार्टिकल्स के अंदर ब्रेक डाउन करते हैं, while another is the biochemical method जिसके अंदर एंजाइम्स यूटिलाइज होते हैं जिसकी वजह से वो ब्रेक डाउन होते हैं और सिंपलेस्ट फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। So this all process is called as the digestion. Next tongue के बाद हम डिस्कस कर रहे थे माउथ, ठीक है। Mouth leads to the buccal और ओरल कैविटी। माउथ को जो है वो बकल कैविटी और ओरल कैविटी भी बोला जाता है, प्लीज़ याद रखना, ठीक है। बकल कैविटी और ओरल कैविटी। बेसिकली माउथ के अंदर तीन टाइप के डोंट यहाँ पर दिखाई देंगे। डोंट मतलब कि टीथ, ठीक है। तो पहला है थेकोडोंट। थेकोडोंट मतलब कि हर एक टीथ जो है वो एम्बेडेड है in this socket of the jaw bone. आपने देखा होगा कि जो टीथ स्ट्रक्चर है ये हम, अ, मैंडिबुलर जॉ की बात करें, ठीक है, रफ डायग्राम बनाते हैं। यहाँ पर जो है वो टीथ का ये सॉकेट है, एक नट जैसा फिट करते हैं ना उस तरीके से टीथ जो है यहाँ पर फिट होता है रूट के अंदर, मतलब सॉकेट के अंदर रूट फिट होता है टीथ का। These are the sockets और इसके अंदर टूथ जो है वो फिट होते हैं। And this is known as thecodont. Each tooth is embedded in the socket of the jaw bone. हर एक टीथ जो है एम्बेडेड है, गड़ा हुआ है in the socket of the jaw bone. Jaw bone के अंदर यहाँ पर सॉकेट के अंदर हर एक टूथ जो है वो फिट हुआ है। That is known as the thecodont. Then दूसरा है डाईफायोडोंट। इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, देखो डाई मतलब दो होता है और डोंट मतलब टीथ, मतलब कि दो सेट्स ऑफ टीथ यहाँ पर हम एक्सपीरियंस करते हैं हमारी लाइफ में, राइट। बचपन में हमारे मिल्क टीथ होते हैं, that is called, that is also known as the temporary teeth और डेसिडियस टीथ, जो कि रिप्लेस हो जाते हैं बाय दी परमानेंट टीथ और अडल्ट टीथ, राइट। तो diphyodont is what, the two sets of teeth during the life time. यहाँ पर दो सेट्स ऑफ टीथ होते हैं लाइफ टाइम के अंदर, डेसिडियस और मिल्क टीथ जो कि रिप्लेस हो जाते हैं बाय दी परमानेंट और adult teeth, which gets replace by the permanent और adult teeth, that is known as the diphyodont. और तीसरा है हेटेरोडोंट। हेटेरो मतलब कि जहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स डिसिमिलर होते हैं, मैच नहीं करते, वहाँ पर हेटेरो शब्द आ जाता है, राइट। जहाँ पर डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं, जहाँ पर डिफरेंसेस होते हैं बिटवीन दी ऑब्जेक्ट्स, जहाँ पर हम कंपेयर करते हैं वहाँ पर डिफरेंस आ जाता है, वहाँ पर हेटेरो वर्ड यूज़ होता है। सिमिलरली यहाँ पर हमारे ओरल कैविटी के अंदर there are basically four types of teeth, इसलिए यहाँ पर हेटेरोडोंट मतलब different types of teeth, that is known as heterodont. तो यहाँ पर चार टाइप के टीथ है, incisors, canine, premolar and molar. तो हम ये चीज़ समझते हैं कि कैसे होते हैं इंसाइजर्स। इंसाइजर यहाँ पर ये हम मैक्सिला की बात करते हैं। दिस इज़ व्हाट, सबसे पहले यहाँ पर सेंट्रल टीथ होता है, देन उसके बाजू में लेटरल इंसाइजर होता है। तो दो इंसाइजर्स होते हैं, कनाइन एक होता है लेटरल इंसाइजर के बाजू में, ठीक है, तो ये एक होता है। प्री मोलर्स जो है यहाँ पर दो प्रेजेंट होते हैं जो कि मैस्टिकेशन में मदद करते हैं, यहाँ पर दो प्री मोलर्स प्रेजेंट है, ठीक है, हम सिर्फ एक ही क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर दो प्री मोलर्स आ गए। और मोलर्स जो है वो तीन प्रेजेंट होते हैं इन अडल्ट, ठीक है, अडल्ट के अंदर तीन मोलर्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। अरे वेट, हम्म, यहाँ पर तीन मोलर्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं इन अडल्ट, ठीक है। सबसे बल्कीएस्ट फर्स्ट मोलर होता है। बे-, तो कितने मोलर हो गए, first molar, second molar, third molar, तो यहाँ पर ये तीन मोलर हो गए। इंसाइजर कितने हो गए, incisor one, canine C one, premolars टू हो गए, और मोलर्स कितने हो गए, तीन हो गए, राइट। तो ये चीज़ हम यहाँ पर देखेंगे अब फॉर्मूला के थ्रू। इंसाइजर्स अडल्ट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो दो इंसाइजर्स हो गए, हमने सिर्फ एक ही क्वाड्रेंट की बात की है यहाँ पर। Basically as you can see, देखो यहाँ पर मैंने क्वाड्रेंट बनाए वन टू थ्री फोर। यहाँ पर वन टू थ्री फोर मतलब क्या, ये है मैक्सिला, ये है मैंडिबल, यहाँ पर सेंट्रल सेंट्रल टीथ है, यहाँ पर सेंट्रल सेंट्रल टीथ है। तो इस तरीके से ये चार पार्ट्स में डिवाइड होता है, हमने सिर्फ एक ही पार्ट डिस्कस किया है, ठीक है। अब यहाँ पर चीज़ें डिस्कस करते हैं हम कि कैसे फॉर्मूला जो है वो बना है, ठीक है। फॉर्मूला को देखते हैं हम आगे, एक सेकंड मिटा दो ये सारा, ठीक है। तो half of upper jaw and, तो ये ऊपर का जो है that is the half of upper jaw is I C P M M, I for incisor, C for canine, P M is premolar and M is molar, ठीक है। इंसाइजर जो है वो फ्रंट टीथ होते हैं जो कि बाइट करने के लिए मदद करते हैं। कनाइन जो है वो इंसाइजर्स के बाजू में होते हैं, as you saw in the diagram, incisors के बाजू में कनाइन होता है और कनाइन जो है हमारे फेशियल स्ट्रक्चर को, माउथ को सपोर्ट देने में मदद करता है, ठीक है। कनाइन जो है वो बहुत ज़्यादा शार्प होता है डॉग्स के अंदर। उसके बाद प्री मोलर्स और मोलर्स ये मैस्टिकेशन के लिए मदद करते हैं, ठीक है। अब इनके फॉर्मूला के बारे में देखते हैं। तो upper jaw and lower jaw, तो अपर जॉ और लोअर जॉ का एक क्वाड्रेंट मतलब कि यहाँ पर वन फोर, वन फोर के बारे में बात करें। So in adult human, adult human के अंदर हमने क्या चीज़ देखी कि दो इंसाइजर्स होते हैं, that is the central and the lateral incisor. एक कनाइन प्रेजेंट होता है जो कि फेशियल स्ट्रक्चर को सपोर्ट देता है, हमारे माउथ को सपोर्ट देता है। आपने ओल्ड एज में देखा होगा जब उनके टीथ सारे गिर जाते हैं तो उनके लिप्स अंदर चले जाते हैं, उनका फेशियल जो है वापस स्ट्रक्चर जैसा टीथ होते हैं उस टाइम पर वैसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर जो कनाइन है ये हमारे लिप्स को, माउथ को सपोर्ट देता है, ठीक है। दो देन उसके बाद दो प्री मोलर्स होते हैं जो कि मैस्टिकेशन में मदद करते हैं और मोलर्स होते हैं जो वो भी मैस्टिकेशन में मदद करते हैं। यहाँ पर in adult third molar is also known as the wisdom teeth. Wisdom teeth होता है यहाँ पर थर्ड मोलर के अंदर। तो विजडम टीथ क्या है? विजडम टीथ जो है वो 18 प्लस होने के बाद ही आता है, ठीक है। विजडम टीथ 18 प्लस होने के बाद ही आता है, ये ऐसी जिसको अक्कल दाढ़ भी बोलते हैं मराठी में शायद, ठीक है। तो ये 18 प्लस जब आपको दिमाग आने लगता है <laughs> मतलब बेसिकली दुनियादारी समझ में आती है, ऐसा बोला जाता है, उसके बाद ये दांत आना चालू होता है। इसे विजडम टीथ भी बोला जाता है, अडल्ट टीथ भी बोला जाता है, या फिर ठीक है एक और नाम बोला जाता है।
तो आपको पॉइंट क्या याद रखना है इन दिस कि यहाँ पर जो थर्ड मोलर है वो विजडम टीथ है जो कि 18 प्लस होने के बाद ही आता है, ठीक है। अब यहाँ पर इन चिल्ड्रन आपको क्या याद रखना है, हमने क्या चीज़ देखी ऊपर ये अडल्ट के बारे में देखी, अब बच्चों के अंदर टीथ का देखते हैं कि कैसे होता है। सेंट्रल इंसाइजर, लेटरल इंसाइजर, फिर कनाइन होता है तो दो सेंट्रल इंसाइजर तो दो आ गया, एक कनाइन होता है तो एक आ गया, जीरो प्री मोलर, प्री मोलर की जगह पे ज़ीरो है, मतलब premolar are absent in children. Premolar जो है आपको ये पॉइंट याद रखना है बच्चों के अंदर कि प्री मोलर्स एब्सेंट होते हैं बच्चों में। उसके बाद डायरेक्टली दो मोलर्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पर एक मोलर और यहाँ पर एक मोलर, ठीक है। तो दो मोलर प्रेजेंट होते हैं लेकिन premolars are absent in children. तो आपको मैं क्वेश्चन पूछती हूँ कि अगर जो मोलर्स, अब जैसे कि हम बोल रहे हैं कि यहाँ पर मोलर प्रेजेंट है, प्री मोलर्स एब्सेंट है, तो जब ये मोलर फॉल ऑफ हो जाएगा, शेड ऑफ हो जाएगा एक स्टेज के बाद, तो इसकी जगह पे कौन सा टीथ आना चाहिए, प्री मोलर आना चाहिए या मोलर ही आना चाहिए? व्हाट डू यू से? अब चिल्ड्रन जो, बच्चा जो है वो ग्रो कर रहा है, अब वो अडल्ट टीथ की तरफ शिफ्ट कर रहा है, तो प्री मोलर प्रेजेंट है अडल्ट के अंदर, मतलब क्या होगा कि जो मोलर है, जब मोलर बच्चों के अंदर गिर जाएगा तो प्री मोलर यहाँ पर जगह लेगा मोलर की जगह पे, ठीक है। डेसिडियस मोलर की जगह पे अडल्ट प्री मोलर आएगा, ठीक है, ये चीज़ क्लियर रखना। <clears throat> देन नेक्स्ट है hardest substance of teeth is enamel. जो वाइट स्ट्रक्चर दिखाई देता है इनेमल के अंदर, that is the hardest substance of the teeth, that is the hardest substance of the teeth, ठीक है। उसके नीचे डेंटीन प्रेजेंट होता है, देन पल्प प्रेजेंट होता है, तो ये सारी चीज़ें लेयर्स जो है वो प्रेजेंट होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हार्डेस्ट सब्सटेंस है टीथ का वो क्या है, इनेमल है, जो कि मैस्टिकेशन में मदद करता है, ठीक है। तो ये था पूरा माउथ के बारे में कि किस तरीके से चीज़ें यहाँ पर है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं माउथ के बाद क्या आता है, फेरिनिक्स आता है। तो फेरिनिक्स की बात करते हैं। फेरिनिक्स जो है वो कॉमन पैसेज है of food and air, it is a common passage of food and air, जहाँ पर, अ, फूड भी पास आउट होता है इस जगह से और एयर भी पास आउट होता है। अब यहाँ पर दिक्कत क्या हो जा, क्या हो सकती है आपके, अ, हिसाब से? दिक्कत ये हो सकती है कि जब फूड हम खाते हैं उस टाइम पर गलती से एयर पैसेज में क्यों नहीं जाता है, क्योंकि ये तो कॉमन पैसेज है, खाते खाते एयर पैसेज में भी तो जा सकता है, विंड पाइप में भी तो जा सकता है। As we know that food जो है वो ईसोफेगस के थ्रू जाता है और एयर जो है वो ट्रैकिया के थ्रू जाता है, विंड पाइप के थ्रू जाता है। लेकिन ऐसा कभी नहीं होता है, और जब होता है तो हमें बहुत ज़ोर से खांसी आ जाती है, राइट।
तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि एक कार्टिलेजिनियस फ्लैप है that is called as the epiglottis. ये एपिग्लोटिस क्या कर, एक गेट की तरह काम करता है जो कि प्रिवेंट करता है entry of food into the glottis. Glottis मतलब कि फूड अपना एयर ट्रैक, ठीक है, एयर पाइप के अंदर ये विंड पाइप के अंदर ये फूड को एंट्री नहीं देता है। ये एपिग्लोटिस क्या करता है, गेट की तरह काम करता है। जैसे ही हम फूड इंजेक्ट करते हैं वैसे ही ये गेट बंद हो जाता है। ये किसका गेट बंद होता है, एयर पाइप का, विंड पाइप का, ट्रैकिया का गेट जो वो बंद हो जाता है ताकि फूड पार्टिकल्स गलती से विंड पाइप के अंदर ना चले जाए। तो यहाँ पर cartilaginous flap that is the epiglottis, this prevents entry of food into the glottis. ये ग्लॉटिस के अंदर एंट्री प्रिवेंट करता है, ठीक है। देन नेक्स्ट है प्रिवेंट या opening of the wind pipe trachea during the swallowing. तो यही चीज़ बताई गई है कि जब स्वेलोइंग uh, करते हैं हम फूड का, उस टाइम पर ये गेट बंद हो जाता है, एपिग्लोटिस बंद हो जाता है जो कि लीफ शेप्ड होता है, ताकि फूड की एंट्री प्रिवेंट कर सके into the wind pipe. Then this was all about the pharynx. Pharynx में बस दो ही पॉइंट याद रखने हैं कि ये कॉमन पैसेज है जहाँ पर फूड और एयर दोनों पास आउट होते हैं, और यहाँ पर एपिग्लोटिस जो है गेट की तरह काम करता है जो कि प्रिवेंट करता है entry of food particle into the glottis a wind pipe, ठीक है। देन नेक्स्ट है फेरिनिक्स के बाद आता है ईसोफेगस। ईसोफेगस जो है एक thin long tube extended posteriorly passing through the neck, thorax, diaphragm and leads to the J shaped bag like structure called as stomach. तो ईसोफेगस कैसा है, फेरिनिक्स से चालू होता है टिल द स्टमक. तो ये थिन लॉन्ग ट्यूब है जो कि एक्सटेंड हो रहा है नीचे की तरफ, पोस्टीरियरली नीचे की तरफ ये एक्सटेंड हो रहा है, पासिंग थ्रू तो कहाँ कहाँ से पास होता है, ये नेक से होता है, थोरैक्स से होता है, डायफ्राम से होता है, और फाइनली ये जे शेप्ड, जे शेप्ड किसको बोला जाता है, स्टमक को बोला जाता है। तो फाइनली ये J shaped bag like structure तक पहुँचता है, that is called as the stomach. अब यहाँ पर जो लिंक है between the oesophagus and the stomach, तो यहाँ पर जो फूड पार्टिकल्स एंटर हो रहे हैं इनटू द स्टमक, अब ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर भी, यहाँ पर भी एक गेट बंद होता है जो कि थोड़ी थोड़ी अमाउंट में फूड पार्टिकल को एंट्री देता है। ऐसा नहीं है कि आप खा रहे हो तो गेट खुला है, ढाई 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 बिल्कुल स्टमक के अंदर सारा फूड जो है वो एंटर हो रहा है, ऐसा नहीं होता है। ये थोड़े थोड़े अमाउंट में फूड को अंदर जाने का परमिशन देता है, ठीक है। एकदम से सारा फूड एंटर नहीं हो पाता है स्टमक के अंदर थ्रू, तो इसीलिए यहाँ पर एक गेट है, that gate is known as the gastro oesophageal sphincter. आपको कैसे याद रहेगा, स्टमक को गैस्ट्रो भी बोला जाता है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, ठीक है। तो गैस्ट्रो मतलब स्टमक और ईसोफेजियल मतलब ईसोफेगस और स्पिंस्टर जो कि एक गेट की तरह होता है जो कि बंद होता है जब फूड पार्टिकल्स नहीं होते, ये थोड़े थोड़े अमाउंट में खुलता है और एंटर एंट्री देता है to the food into the stomach, ठीक है। तो ये एक स्पिंस्टर की तरह काम करता है। <clears throat> तो this gastrointestinal sphincter which is a muscular sphincter, ये बेसिकली कैसा है, मस्कुलर स्पिंस्टर है जो कि गेट ओपनिंग क्लोज करता है जो फूड की एंट्री करनी होती है, regulates the opening of the oesophagus into the stomach. और ये क्या रेगुलेट करता है, ओपनिंग ऑफ ईसोफेगस, ईसोफेगस के फूड के अंदर जो ये फूड पार्टिकल्स है उसके ओपनिंग को एंट्री देता है इनटू दी स्टमक। तो ये था ईसोफेगस के बारे में, ठीक है। Then next है स्टमक। स्टमक जो है वो located in the upper left portion of the abdominal cavity. As we know that stomach का लोकेटेड है, it is in the left portion of the abdominal cavity which is basically divided into three parts. ये जो है तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है, that is in the cardiac, जहाँ पर ईसोफेगस ओपन होता है, कार्डियक के अंदर ईसोफेगस ओपन होता है। यहाँ पर इसका नाम कुछ तो रीज़न रहा होगा कि पहले पार्ट को कार्डियक नाम दिया गया क्योंकि ये जस्ट हार्ट के नीचे प्रेजेंट है। तो यहाँ पर एज we know that कि हार्ट सेल्स को कार्डियक सेल्स भी बोला जाता है, इसीलिए स्टमक का जो पहला पार्ट है उसको कार्डियक नाम दिया गया है, जहाँ पर ईसोफेगस की ओपनिंग होती है। बेसिकली बोल सकते हैं स्पिंस्टर, इन दोनों के बीच में कार्डियक पार्ट और ईसोफेगस के बीच में स्पिंस्टर प्रेजेंट है, जहाँ पर ईसोफेगस ओपन होता है। Then the second part is fundic part and the third part is pyloric, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ओपन होता है। तो जिस तरीके से स्टमक और ईसोफेगस का बीच में गेट है, उसी तरीके से स्मॉल इंटेस्टाइन और स्टमक के बीच में भी गेट है, जहाँ पर ये स्मॉल स्मॉल क्वान्टिटी में फूड को पास करता है, ठीक है। जो प्रोसेस होती है that is that process जिसकी मदद से फूड पार्टिकल आगे बढ़ता है, that is known as the peristalsis movement, जो कि इस तरीके से होती है। This process is called as the peristalsis movement और इसकी मदद से फूड आगे पास होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पायरोलिक स्पिंस्टर प्रेजेंट होता है between the stomach and the small intestine. तो ये था स्टमक के बारे में। स्टमक जो है वो तीन पार्ट्स में divided, that is the cardiac. Diagram भी दिया गया है इन NCERT, तो एक बार देख लेना, ठीक है। तो पहला है कार्डियक वेयर इसोफेगस ओपन होता है, then fundic, और तीसरा है पायरोलिक जहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन ओपन होता है। इसके जस्ट बाद में पायरोलिक स्पिंस्टर प्रेजेंट है between the stomach and the small intestine, जहाँ पे स्टमक से जो है स्टमक की ओपनिंग होती है into the small intestine. Stomach को जो वो जे शेप्ड बोला जाता है, और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो इसका पहला पार्ट है duodenum, that duodenum is U shaped as you can see in the diagram. NCERT में 16.1 डायग्राम दिया हुआ है, तो वहाँ पर आपको देख के ही समझ में आएगा कि वहाँ पर स्टमक के बाद यू शेप्ड डुओडेनम प्रेजेंट है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा digestion प्रोसेस होती है। यू शेप्ड डुओडेनम प्रेजेंट है, उसके बाद लॉन्ग कॉइल्ड जेजुनम प्रेजेंट है, ठीक है, highly coiled long coiled jejunum present है, और then highly then उसके बाद आता है हाईली कॉइल्ड इलियम जेजुनम के बाद में। इलियम जो है वो फिर फाइनली ओपन होता है इनटू दी लार्ज इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में ये याद रखना है कि it is divided into three parts. पहला पार्ट है यू शेप डुओडेनम, दूसरा पार्ट है लॉन्ग कॉइल्ड जेजुनम और तीसरा है हाईली कॉइल्ड इलियम, जो कि फाइनली इलियम ओपन होता है इनटू दी लार्ज इंटेस्टाइन। तो यहाँ पर भी एक स्फिंक्टर प्रेजेंट होगा between the jejunum, between the ileum and the large intestine. आगे हम वो डिस्कस करेंगे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर लार्ज इंटेस्टाइन, फिर से हम लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में देखते हैं कि यहाँ पर ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला है सीकम, दूसरा है कोलोन और तीसरा है रेक्टम। तो सीकम जो है ये स्मॉल ब्लाइंड सैक है which host the symbiotic micro organism. तो सीकम जो है वो एक स्मॉल ब्लाइंड सैक है जिसके अंदर बहुत सारे सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं लार्ज इंटेस्टाइन के पहले पार्ट के अंदर, दैट इज़ द सीकम, जहाँ पर बहुत सारे सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं विच हेल्प्स इन digestion. हम बोलते हैं ना कि कुछ ऑर्गेनिज्म, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी के लिए अच्छे भी होते हैं जो कि digestion में मदद करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लार्ज इंटेस्टाइन का जो पहला पार्ट है सीकम, वो सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंटेन करता है विच हेल्प्स इन digestion, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर सीकम के जैसे ही एंट्री होती है, as you can see in the diagram 16.1, अगर आपने NCERT सामने खोल के रहेगी तो बेटर रहेगा। यहाँ पर एक स्मॉल बैग है, एक छोटा सा बैग है जो कि बाहर की तरफ निकल रहा है सीकम के जस्ट स्टार्टिंग में ही, that is known as the vermiform appendix. That is known as what? Vermiform appendix. ये अपेंडिक्स हमारे बॉडी के अंदर वेस्टिजियल ऑर्गन है, ठीक है, जो कि अटैच है टू दी लार्ज इंटेस्टाइन. एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, इसका अभी हमारे बॉडी में कोई भी यूज़ नहीं है, ये वेस्टेज फॉर्म में हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट है। बेसिकली इसका यूज़ तब होता था जब, अ, हम, अ, अर्ली मैन थे और वो घास फूस खाया करते थे, उस टाइम पर इसका यूटिलाइज होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। बेसिकली इसका जो है वो, अ, यूटिलाइजेशन एनिमल्स के अंदर होता है, हर्बीवोरस एनिमल्स के अंदर जो कि घास फूस खाते हैं, लेकिन हमारे बॉडी में फ़िलहाल तो ये वेस्टिजियल ऑर्गन है जिसका कोई भी यूटिलाइज नहीं है, लेकिन ये हार्म भी पहुंचा सकते हैं। इन केस अगर ये इसके अंदर कोई डैमेज हो जाता है या ये फट जाता है तो बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिसिटी स्प्रेड हो सकती है, जहर फैल सकता है हमारे बॉडी के अंदर, जो कि बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर सकता है हमारे बॉडी को। तो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस भी एट सम पॉइंट। बट हमें इतना याद रखना है कि वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स जो कि लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट है, that is the vestigial organ in our body. Then second part आता है कोलन। कोलन जो है वो बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। असेंडिंग मतलब ये चढ़ रहा है, ट्रांसवर्स मतलब ये स्लाइड हो रहा है, स्लाइड से जा रहा है बाजू से, ठीक है, एक सेकेंड में बता के, हाँ, तो असेंडिंग मतलब कि ये चढ़ रहा है, ट्रांसवर्स मतलब कि ये जा रहा है, और डिसेंडिंग पार्ट मतलब कि नीचे की तरफ जा रहा है। ये क्या है, ये कोलोन है। और फाइनली फिर यहाँ से जो वो रेक्टम के अंदर फूड स्टोर होता है कुछ टाइम के लिए, और फिर उसके बाद ये एनस के थ्रू हमारे बॉडी से एलिमिनेट हो जाता है वेस्ट मटेरियल। तो ये था एलिमेंट्री कैनाल के बारे में। अब बचा एसोसिएटेड ग्लैंड्स, तो ग्लैंड्स के बारे में भी हम आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हिस्टोलॉजी डिस्कस करते हैं एलिमेंट्री कैनाल की, कि अगर हम इसको ट्रांसवर्सली कट करते हैं तो कौन कौन सी लेयर हमें दिखाई देती है। तो जो आउटर मोस्ट लेयर है वो कौन सी लेयर है, that is the serosa. Outer most layer is the serosa layer. Then उसके बाद आता है मस्क्यूलरिस। मस्क्यूलरिस के अंदर दो चीज़ें हैं, that is the inner circular as you can see in the diagram and the outer longitudinal. ये था मस्क्यूलरिस। देन उसके बाद आता है सब म्यूकोसा, एंड देन आता है mucosa. Mucosa is the inner most layer and then अंदर जो वो ल्यूमन प्रेजेंट है। यहाँ पर बहुत स्टमक के अंदर सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में म्यूकस और लुब्रिकेशन होता है ताकि फूड जो है वो अडहेयर हो सके एक दूसरे के साथ और आगे उसको ईजिली फ्लो कर सके हमारा बॉडी, इसीलिए सबसे ज़्यादा जो है वो म्यूकस यहाँ पर स्प्रेड होता है। और कुछ एंजाइम्स इतने ज़्यादा एसिडिक होते हैं, जैसे कि एच सी एल हो गया जिसका पी एच 1.8 तक होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा एसिडिक होता है, इतना ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है अगर म्यूकस नहीं रहेगा तो ये हमारी इनर मोस्ट लेयर को डैमेज भी कर सकता है, वहाँ पर अल्सर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। इसीलिए म्यूकस और ल्यूब्रिकेटिंग चीज़ों की, अ, अ, एलिमेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारे स्टमक के अंदर ताकि कोई भी डैमेज ना हो सके, ठीक है। तो ये था हिस्टोलॉजी के बारे में, इसका डायग्राम तो डिस्कस कर लिया हमने। अब इसके बारे में डिटेल स्टडी करते हैं कि फ्रॉम ईसोफेगस टू रेक्टम, तो ये जो लेयर है ये starting from the oesophagus till the rectum, ये हमें ऐसे ही दिखाई देगी, ठीक है। पहला कौन सा है, पहला लेयर है serosa. Serosa is the outer most layer जो कि made up of a mesothelium and the connective tissue. बाहर की लेयर है तो ऑब्वियसली दूसरे ऑर्गन से भी कनेक्टेड होगी, इसीलिए बाहर के लेयर को क्या बोला जा रहा है कि ये कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बना हुआ है और मीसोथीलियम से मिलकर बना हुआ है। Mesothelium is what, it is the epithelium of visceral organ. Mesothelium जो है वो एपिथेलियम है ऑफ द विसेरल ऑर्गन्स, ठीक है। Then the next layer is muscularis, जिसके अंदर हमने जो दो चीज़ें देखी, that it is arranged into the inner circular and the outer longitudinal. आप, आपको ये चीज़ पता होगी कि आप अगर आपका स्टमक टाइट करते हैं तो पेट अंदर चला जाता है और बाहर निकालते हैं तो बाहर आ जाता है। तो ये क्या है, यहाँ पर मस्कुलरिटी आ रही है, इसके लिए इसका नाम मस्कुलरिस रखा है कि we can change our stomach का शेप अकॉर्डिंग टू अस। अगर बहुत बार हम बहुत ज़्यादा टाइट खाना खा लेते हैं तो हमारा पेट बाहर आ जाता है, बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है पेट, और अगर कुछ नहीं खाते तो पेट जो है सिकुड़ जाता है, अंदर चला जाता है। तो ये इस मस्कुलरिस की वजह से होता है एट सम पॉइंट। तो ये स्मूथ मसल से मिलकर बना हुआ है जो कि अरेंज्ड है into the inner circular and the outer longitudinal and some oblique muscle layer is present, और कुछ ऑब्लिक लेयर मसल्स भी यहाँ पर प्रेजेंट है। तो इनर सर्कुलर, आउटर लॉन्गिट्यूडनल और कुछ ऑब्लिक मसल्स भी यहाँ पर प्रेजेंट है इन मस्कुलरिस। देन उसके बाद या then the next layer is submucosa. Submucosa which is made up of loose connective tissue. ये लूज कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी हुई है, जिसके अंदर बहुत सारे नर्व्स, ब्लड और लिम्फ वेसल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। In duodenum gland are present, और डुओडेनम के इस लेयर के अंदर बहुत से ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। एज आई टोल्ड कि डुओडेनम के अंदर digestion सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर सब म्यूकोसा के अंदर बहुत से ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जो कि digestion में मदद करते हैं, ठीक है। और द फोर्थ लेयर है inner most layer that contains irregular folds, जो कि इरेगुलर फोल्ड्स कंटेन करती है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आपके सामने एक डायग्राम NCERT में दिया हुआ है, वो डायग्राम खोलो तो आपको ईजिली समझ में आएगा। तो म्यूकोसा के अंदर स्मॉल फिंगर लाइक फोल्ड्स इस तरीके से दिखाई देते हैं, ठीक है। हमारी रिस्ट को अगर हम मुट्ठी बनाएंगे तो आपको जो फोल्ड्स दिखाई देंगे कुछ इस तरीके से होंगे। उसी शेप में यहाँ पर म्यूकोसा के अंदर इरेगुलर फोल्ड्स दिखाई देंगे, जिसे हम रग बोलते हैं, रगी बोलते हैं, ठीक है। I don't know pronunciation सही है नहीं, बट मैंने जब पढ़ा है तब मैंने रगी पढ़ा है इसको, ठीक है। तो म्यूकोसा जो है वो इनर मोस्ट लेयर है जो कि इरेगुलर फोल्ड्स कंटेन करती है, जिसे रगी बोलते हैं। And the small finger like folds, these small finger like folds are called as the villi in the small intestine, ठीक है। अब विलाई के अंदर भी कुछ small numerous microscopic projection present होते हैं, जिसे हम बोलते हैं माइक्रोविलाई, ठीक है। The cells lining the villi, अब जो सेल्स लाइनिंग प्रेजेंट होगी विलाई को, that is known as the microvilli, जो कि न्यूमरस माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शन शो करती है, ठीक है। And this microvilli giving brush border appearance, और ये माइक्रोविलाई जो है वो ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस शो करती हैं, ठीक है। Villi are supplied with a network of capillaries and a large lymph vessels. As you can see in the diagram 16.5, वहाँ पर दिखाया होगा कि विलाई जो है वो बहुत सारे नेटवर्क्स ऑफ कैपिलरी कंटेन करती है ना large lymph vessels. Lymph vessels यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। That is known as the lacteal. वहाँ पर विलाई के जस्ट नीचे लैक्टियल भी दिया हुआ है। These are what? These are the network of capillaries. वहाँ पर नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज प्रेजेंट है, that is the blood vessels and lymph vessels यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। And that is known as the lacteal. And the mucosal epithelium has the goblet cell which secretes the mucus that helps in lubrication. और यहाँ पर mucosal epithelium goblet cell present होता है। Goblet cell जो है वो सिंगल सेल है which secretes mucus, जो कि lubrication में मदद करता है। As I told कि ये अधेयर करने में मदद करता है फूड पार्टिकल्स को साथ में और आगे मूव करने के लिए मदद करता है। दूसरा ये एसिडिक कंडीशन को कम करने की कोशिश करता है, हमारी इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम दी एसिडिक एंजाइम्स, ठीक है। द नेक्स्ट पॉइंट है mucosa also form a gland in stomach. Mucosa जो है ग्लैंड भी फॉर्म करता है स्टमक के अंदर, that is the gastric gland and the and the crypts in between the basis of the villi in intestine. और यहाँ पर क्रिप्ट्स प्रेजेंट है between the basis of villi intestine के अंदर, and that crypts are known as the crypts of Lieberkuhn, ठीक है।
That is known as crypts of Lieberkuhn, ठीक है। देन नेक्स्ट पॉइंट है डाइजेस्टिव ग्लैंड। तो ये था लाइनिंग, अ, सारे लेयर्स के बारे में जो हमने डिस्कस किया, that is the serosa, muscularis, sub mucosa and mucosa. अब फाइनली हम डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में डिस्कस करते हैं। Digestive gland includes the salivary gland, liver, pancreas. तो ये इतने बहुत सारे ग्लैंड जो यहाँ पर इंक्लूड होते हैं जो कि हेल्प करते हैं in digestion by secreting their enzymes. तो सबसे पहले सलाइवरी ग्लैंड की बात करते हैं। सलाइवरी ग्लैंड जो है वो सलाइवा सिक्रीट करता है, सलाइवरी जूस सिक्रीट करता है इन द बकल कैविटी, हमारे ओरल कैविटी माउथ के अंदर ये सलाइवा सिक्रीट करता है। कौन? सलाइवरी ग्लैंड, जो कि बेसिकली तीन टाइप के ग्लैंड्स होते हैं, पैरोटिड ग्लैंड, सब मैक्सिलरी और sub mandibular gland and sub lingual gland. तो पैरोटिड ग्लैंड जो सबसे बड़ा ग्लैंड है, सबसे बड़ा सलाइवरी ग्लैंड है, तीनों के कंपेयर में बोला जा रहा है, ठीक है। पैरोटिड, सब मैक्सिलरी और sub mandible and sub lingual gland के कंपेयर में सबसे बड़ा salivary gland is the parotid gland, जो कि चिक्स के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। देन उसके बाद सब मैक्सिला और सब मैंडिबुलर ग्लैंड जो है वो लोअर जॉ के अंदर प्रेजेंट है, और सब लिंगुअल ग्लैंड जो है बिलो दी टंग, लिंगुअल आ गया मतलब कि टंग के बारे में, तो यहाँ पर सब लिंगुअल मतलब कि टंग के नीचे यहाँ पर ये ग्लैंड प्रेजेंट है। देन ये हो गया, अ, ओरल कैविटी के अंदर सलाइवरी ग्लैंड के बारे में। देन नेक्स्ट पॉइंट है लीवर। लीवर जो है लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारे बॉडी का। पैरोटिड ग्लैंड तो सलाइवरी ग्लैंड है जो कि लार्जेस्ट सलाइवरी ग्लैंड है, ठीक है। While liver is the largest gland in our body, जो कि 1.5 टू 2 केजीज का है, which is present in the abdominal cavity below the diaphragm. ये एब्डोमिनल कैविटी के अंदर बिलो द डायफ्राम प्रेजेंट है, जिसके अंदर दो लोब्स है। लिवर जो है वो दो लोब्स में डिवाइडेड है, और जो इसके मेन सेल्स है उन्हें हिपैटिक सेल्स बोला जाता है, और hepatic lobules are structural and functional unit of the liver containing hepatic cells. तो हिपैटिक लोब्यूल्स को यहाँ पर स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट बोला जा रहा है, ठीक है। ये हेक्सागोनल इन शेप होते हैं, ठीक है। ये हिपैटिक लोब्यू, हिपैटिक लोब्यूल है जिसके अंदर हिपैटिक सेल प्रेजेंट है, arrange in the form of the cords. तो यहाँ पर हिपैटिक सेल्स जो है वो एक कॉर्ड के फॉर्म में इस तरीके से अरेंज्ड है, ठीक है। These are what these cells, ये जो सेल्स बना रही हूँ मैं, ये nothing but these are the hepatic cells, और ये हिपै-, ये कॉर्ड के फॉर्म में यहाँ पर प्रेजेंट है इन दी हिपैटिक लोब्यूल। ये बहुत सारे इस तरीके से बनाता है, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से ये, ये यहाँ पर इस तरीके से ये, तो ये जो है इस तरीके से पूरे लीवर को कवर करते हैं। These are, these are nothing but a hepatic lobules, जो कि स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है लीवर का, जो कि बहुत सारे हिपैटिक सेल्स कंटेन करते हैं, और these hepatic cells these are arrange in the cord form. ये कॉर्ड के फॉर्म में, एज यू कैन सी यहाँ पर ये कॉर्ड के फॉर्म में अरेंज्ड है, ठीक है। देन नेक्स्ट है Each lobule is covered with the connective tissue sheath और हर एक लोब्यूल जो है हेपेटिक लोब्यूल, हर एक लोब्यूल जो है वो कवर्ड है with a connective connective tissue sheath that is known as the Glisson's capsule, ठीक है, that is known as Glisson's cap Glisson's capsule. The hepatic cell secrete bile juice, as we know that hepatic cell जो है वो बाइल जूस सिक्रीट करता है, ठीक है, which is stored in the concentrated in gall bladder, ठीक है। और ये हेपेटिक जो भी बाइल जूस सिक्रीट करता है ये स्टोर कहाँ होता है, ये स्टोर और कंसंट्रेट होता है in the gall bladder. Gall bladder के अंदर ये स्टोर और कंसंट्रेटेड होता है, ये क्या है, गैल ब्लैडर है, ठीक है। तो यहाँ पर बाइल जूस जो वो स्टोर और कंसंट्रेटेड फॉर्म में प्रेजेंट होता है। Duct of gall bladder that is the cystic duct and the hepatic duct, ये दोनों जो कॉमन डक्ट बनाते हैं that is called as the common bile duct. As you can see in this diagram, this is what, this is bile duct, और यहाँ से जो है वो सिस्टिक डक्ट, तो ये क्या था, सिस्टिक डक्ट भी बोला जाता है, ठीक है। डक्ट ऑफ गैल ब्लैडर को सिस्टिक डक्ट भी बोला जाता है और हेपेटिक डक्ट, ये दोनों मिलके कॉमन बाइल डक्ट बनाते हैं। अब ये कॉमन बाइल डक्ट और पेनक्रियाटिक डक्ट यहाँ पर मिलकर जो है वो क्या बना रहे हैं, हेपेटो पेनक्रियाटिक डक्ट बना रहे हैं। तो एज यू कैन सी यहाँ पर ये क्या कॉमन डक्ट है, यहाँ पर ये कॉमन बाइल डक्ट जो कि duct from the liver and the gall bladder, ये दोनों मिलकर कॉमन बाइल डक्ट बना रहे हैं। और फिर bile duct, common bile duct और पेनक्रियाटिक डक्ट मिलकर यहाँ पर हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट बना रहे हैं, ठीक है, हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट बना रहे हैं। And this is guarded by the sphincter called as the sphincter of Oddi. और ये दोनों डक्ट जो है यहाँ पर एक गेट प्रेजेंट है जो कि गार्डेड है, दैट इज दैट गेट को यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, स्फिंक्टर ऑफ ओडी, ठीक है। Open together into the duodenum. और फाइनली जो इस इन दोनों का सिक्रेशन कॉमन बाइल डक्ट का और पेनक्रियास का, ये फाइनली ओपन होता है इनटू दी डुओडेनम, डुओडेनम के अंदर ओपन होता है। तो यहाँ से कॉमन डक्ट आता है और यहाँ से पेनक्रियाटिक डक्ट आता है और फाइनली ये ओपन हो जाता है इनटू दी डुओडेनम, ठीक है। यहाँ पर जो है, जो यहाँ पर स्पिंस्टर बोला जा रहा है that is the sphincter of Oddi, ये यहाँ पर प्रेजेंट होता है, ठीक है, यहाँ पर प्रेजेंट होता है स्पिंस्टर ऑफ उडी, अरे ठीक है। देन नेक्स्ट पॉइंट क्या है, पेनक्रियास। तो ये था किसके बारे में, लीवर के बारे में। अब नेक्स्ट पॉइंट है पेनक्रियास। पेनक्रियास हमने ये केमिकल कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर में भी डिस्कस किया कि ये दोनों हैं, एक्सोक्राइन भी है और एंडोक्राइन भी है। एक्सोक्राइन ये digestion में कुछ एंजाइम सिक्रीट करते हैं, digestion में मदद करता है, एंडोक्राइन ये कुछ हार्मोन सिक्रीट करके ग्लूकोज लेवल को हमारे बॉडी में मेंटेन करता है। तो एक्सोक्राइन यहाँ पर हमने एंडोक्राइन तो ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, लेकिन इसका वीडियो फिर से मैं एक और बार अपलोड कर दूँगी ताकि आपको अच्छे से और समझ जाए, क्योंकि बहुत से कन्फ्यूजन रह चुके हैं आपको, I know, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक्सोक्राइन के बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ पर अल्कलाइन, सॉरी, या अल्कलाइन पेनक्रियाटिक जूस, यहाँ पर पेनक्रियाज जो है वो अल्कलाइन पेनक्रियाटिक जूस सिक्रीट करता है और कुछ एंजाइम सिक्रीट करता है जो कि हेल्प करता है in digestion, which is situated between the limbs of the U shape duodenum. As you can see in this diagram, ये कहाँ पर प्रेजेंट है, लिम्स ऑफ द लिम्स के अंदर प्रेजेंट है, है ना, बिटवीन द लिम्स प्रेजेंट है of the U shape duodenum. Duodenum के बीच में ये प्रेजेंट है, as you can see in this diagram. Pancreas जो है ये अलग ही दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो ये between the limbs of the U shape duodenum के अंदर प्रेजेंट है। देन नेक्स्ट है digestion ऑफ फूड, ठीक है, तो ये था पेनक्रियाज तक। अब फाइनली digestion ऑफ फूड हमने जैसे कि डिस्कस की ये चीज़ कि ये दो प्रोसेस होती है, मैकेनिकल प्रोसेस और method and the chemical process and the method, जिसके अंदर मैकेनिकली बाय द मैस्टिकेशन हम फूड को ब्रेक डाउन करते हैं सिंपल सब्सटेंस के अंदर, और केमिकली यहाँ पर एंजाइम्स सिक्रीट होते हैं, वहाँ से इसको ब्रेक डाउन करते हैं और सिंपल सब्सटेंस के अंदर कन्वर्ट करते हैं। Buccal cavity perform two major function. तो बकल कैविटी हमने जैसे कि डिस्कस किया, दो कै-, दो मेजर फंक्शन ये परफॉर्म करता है। पहला तो मैस्टिकेशन ऑफ फूड और दूसरा फैसिलिटेशन ऑफ स्वेलोविंग। यहाँ से फूड जो है वो स्वेलो कर कर आगे बढ़ता है into the pharynx, then oesophagus and then stomach, ठीक है। तो ये दो काम करता है कौन, बकल कैविटी। देन उसके बाद mucus in the saliva helps in lubricating. तो जैसे ही, अ, आपने देखा होगा कि अगर आपके सामने कोई आपकी फेवरेट चीज़ का नाम भी लेता है तो आपके मुंह में पानी आ जाता है, just because of the previous experience आपके मुंह में पानी आ जाता है। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सलाइवा सिक्रीट होता है ताकि आप ईजीली फूड को स्वेलो कर सको, आपको दिक्कत ना आए। अगर आप सु-, रूखा सूखा खाते हो और स्वेलो करने में दिक्कत आती है, ठीक है, तो इसलिए बोलते हैं कि पानी पी लो तो रूखा सूखा नहीं लगेगा। तो ऐसे ही इसीलिए यहाँ पर सलाइवा का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ म्यूकस भी सलाइवा के अंदर सिक्रीट होता है जो कि हेल्प करता है in lubrication and adhering the masticated food particles, and this is known as the bolus. तो जो फाइनली च्यू कर कर जो प्रॉपर एक मुंह में स्ट्रक्चर बनता है, that structure is known as the bolus, ठीक है। तो mucus in saliva which helps in lubricating and adhering the masticated food particle. तो आपस में मैस्टिकेटेड फूड पार्टिकल को अधेर करता है और एक बॉल जैसा स्ट्रक्चर बना देता है हमारे मुंह के अंदर, that is known as the bolus and move to the pharynx. So finally bolus move करता है into the pharynx and then oesophagus by the process of deglutition और we can say swallowing. Deglutition को स्वेलोविंग भी बोला जाता है, which helps in the muscular contraction called as the peristalsis. तो जो मूवमेंट मैंने आपको बताया कि थ्रू दिस मूवमेंट हमारे बॉडी के अंदर ये फूड पार्टिकल आगे बढ़ते हैं, this, this process, this, uh, that is known as the peristalsis. तो इस मूवमेंट की मदद से फूड जो है आगे हमारे बॉडी के अंदर बढ़ता है, ठीक है। अब इसके सिक्रीशन के बारे में डिस्कस करते हैं। पहला सिक्रीशन रहेगा सलाइवरी ग्लैंड का, देन दूसरा रहेगा गैस्ट्रिक ग्लैंड का और तीसरा रहेगा स्मॉल इंटेस्टाइन का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सलाइवा से। तो सलाइवरी ग्लैंड क्या सिक्रीट करते हैं, सलाइवा सिक्रीट करते हैं। तो सलाइवा के अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती है, सलाइवरी अमाइलेज प्रेजेंट होता है और लाइसोजाइम प्रेजेंट होता है। लाइसोजाइम हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है जो कि एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। This antibacterial agent, this prevents the infection in our body. ऐसा देखो, आपने देखा होगा, अ, अ, डॉग्स को कि जब भी उनको कहीं पे चोट वगैरह लग जाती है, इंजरी हो जाती है, कट वगैरह लग जाता है, तो they use to lick with their saliva. क्यों? क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ये पता है कि सलाइवा के अंदर लाइसोजाइम प्रेजेंट होता है और लिक करने की वजह से ये antibacterial, as it is antibacterial agent, तो वहाँ पर बैक्टीरियाज अधेर नहीं होंगे, जिसकी वजह से वो इंजरी और भी ज़्यादा हार्म नहीं होगी। इसीलिए बोलते हैं कि सलाइवा लगा लेना चाहिए, ठीक है, इंजरी के ऊपर। तो क्योंकि उसके अंदर एंटीबैक्टीरियल एजेंट प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ये प्रिवेंट करता है infection to that particular place. दूसरा यहाँ पर जो एंजाइम प्रेजेंट है that is the salivary amylase. Amylase यहाँ पर बेसिकली कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल पे करता है। और कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स भी यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं in in saliva, that is the N A plus, K plus, C L minus and H C O three minus, ठीक है। तो इसकी बेसिकली जो प्रोसेस है वो क्या है, initiate in the oral cavity. तो जो digestion की प्रोसेस है ये हमेशा याद रखना, जैसे ही हम खाते हैं तब भी से लेकर हमारी digestion की प्रोसेस चालू हो जाती है फ्रॉम दी माउथ। यहाँ पर थर्टी परसेंट ऑफ स्टार्च जो है वो हाइड्रोलाइज हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है हमारे माउथ के अंदर, बिकॉज माउथ के अंदर as we discuss salivary amylase present होता है जो कि थर्टी परसेंट तक स्टार्च को डाइजेस्ट कर देता है salivary amylase at the pH of six point eight, जो कि कन्वर्ट हो जाता है इनटू दी माल्टोस। माल्टोस जो है क्या है, और माल्टोस क्या है, ये दो स्ट्रक्चर कंटेन करते हैं ऑफ ग्लूकोज। तो digestion की प्रोसेस माउथ से ही चालू हो जाती है बाय दी सलाइवरी अमाइलेज, जो कि स्टार्च को थर्टी परसेंट कन्वर्ट कर देता है इनटू दी माल्टोस, ठीक है। <clears throat> देन दूसरा सिक्रीशन है स्टमक का, जो कि गैस्ट्रिक ग्लैंड सिक्रीट करता है। पहला है म्यूकस नेक सेल, ठीक है, पहला क्या है, म्यूकस नेक सेल है। देन दूसरा है peptic chief cell, chief cell यहाँ पर जो एंजाइम सिक्रीट करेंगे, ठीक है। और देन तीसरा है ऑक्सेंटिक और पेराइटल सेल, एंड तीसरा है लाइपेसिस। यहाँ पे स्मॉल अमाउंट में लाइपेसिस भी सिक्रीट किया जाता है फॉर दी digestion. यहाँ पर स्टार्ट करते हैं म्यूकस नेक सेल से। म्यूकस के नाम के, इससे नाम के ही समझ में आ रहा है कि इसके अंदर म्यूकस सिक्रीट होता है जो कि हेल्प करता है इन ल्यूब्रिकेशन। देन दूसरा है पेप्टिक और चीफ सेल, यहाँ पर ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजन सिक्रीट करता है। जहाँ पर भी प्रो एंजाइम आ जाए मतलब ये इनएक्टिव स्टेट के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। प्रो एंजाइम, प्रो एंजाइम पेप्सिनोजन यहाँ पर प्रेजेंट है तो मतलब ये इनएक्टिव स्टेट के अंदर प्रेजेंट है। अब यहाँ पर कुछ एंजाइम्स की ज़रूरत पड़ेगी जो कि प्रो एंजाइम पेप्सिनोजन को पेप्सिन के अंदर कन्वर्ट करेंगे, तब ये जाके एक्टिव फॉर्म में आएगा। और दूसरा ये सिक्रेट करते हैं रेनिन। रेनिन ये वर्ड याद रखना क्योंकि ये आप breathing and exchange of gases के अंदर भी पढ़ोगे, वहाँ पर रेनिन जो है वो दूसरा है और यहाँ पर रेनिन जो है वो दूसरा है। यहाँ पर दोनों को रेनिन बोला जाएगा लेकिन स्पेलिंग के अंदर डिफरेंस है। यहाँ पर R E double N I N है, ठीक है, यहाँ पर डबल एन है इन Digestion and absorption chapter, जो कि पेप्टिक चीफ सेल सिक्रीट करता है और जो वहाँ पर रहेगा वो जुक्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस यहाँ पर हार्मोन सिक्रीट करेगा रेनिन, जो कि आगे अपनी एक्टिविटी दिखाएगी। हमने ऑलरेडी डिस्कस किया थोड़ा बहुत अब, अ, केमिकल कोऑर्डिनेशन के अंदर, लेकिन हम breathing and exchange of gases के अंदर, सॉरी, अ, एलिमे-, एलिमिनेशन वाले चैप्टर के अंदर हम और अच्छे से डिस्कस करेंगे इसको, ठीक है। देन तीसरा यहाँ पर सेल है ऑक्सिंटिक और पेराइटल सेल। यहाँ पर ये एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर सिक्रीट करता है फॉर द digestion, जो कि हेल्प करते हैं digestion. As we know that H C L जो है बहुत ही ज़्यादा एसिडिक एंजाइम है, जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। अगर यहाँ पर म्यूकस और लुब्रिकेटिंग, अ, चीज़ें प्रेजेंट नहीं रही हमारे स्टमक के अंदर तो it can easily harm our stomach. The inner lining जो है वो ईजिली हार्म हो सकती है, वहाँ पे अल्सर्स हो सकते हैं and that can easily damage our stomach inner lining, ठीक है। Factors essential for the absorption of vitamin B twelve and these are the factors which are essential for the absorption of vitamin B twelve. तो ये था गैस्ट्रिक ग्लैंड के बारे में, ठीक है। अब आगे क्या बोला जा रहा है कि स्टमक स्टोर्स, अब स्टमक जो है वो एज वी नो दैट कि स्टमक जो है वो चार से पाँच घंटे तक फूड को स्टोर करता है और धीरे धीरे यहाँ पर digestion प्रोसेस आगे बढ़ती जाती है। Food mix with the acidic gas, acidic gastric juice by the churning movement, और फाइनली क्या होता है, फूड जो है वो एसिडिक गैस्ट्रिक जूस के साथ चर्निंग मूवमेंट की मदद से मिक्स होता है of the muscular wall is called as the chyme and that food is known as the chyme. Chyme मतलब क्या है, एसिडिक फूड। जब फूड बेसिकली मिक्स होता है एसिडिक गैस्ट्रिक जूस के साथ, then finally this is known as the acidic food called as the chyme. Pro enzyme, as I told कि प्रो एंजाइम क्या है यहाँ पर, जब भी प्रो आ जाए मतलब ये इनएक्टिव स्टेट में है, अब इसको एक्टिव करना पड़ेगा। तो जब प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन मिलेगा एच सी एल एसिड के साथ तो ये एक्टिव हो जाएगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा into the active enzyme pepsin के अंदर, जो कि एक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है ऑफ द स्टमक, ठीक है। तो प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन जब एच सी एल एसिड के साथ मिक्स होगा तो ये इनएक्टिव से एक्टिव स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा, that is called as the active enzyme pepsin and this is called as the proteolytic enzyme of the stomach. Basically अब क्या होगा, ये प्रोटीन को पेप्टियोसेस और पेप्टोन्स के अंदर, दैट इज पेप्टाइड्स के अंदर कन्वर्ट करेगा पेप्सिन, ठीक है। एक्टिव पेप्सिन अब प्रोटीन्स को कन्वर्ट करेगा into the पेप्ट, प्रोटियोसेस एंड पेप्टोन्स के अंदर, that is called as the peptides के अंदर। और जैसा कि मैं बता रही हूँ कि यहाँ पर म्यूकस और कुछ bicarbonates in the gastric juice present होते हैं, this help in what, this help in lubrication and protect the mucosal epithelium from the highly acidic H C L called as the which has P H of about one point eight. तो यहाँ पर म्यूकस और कुछ बाइकार्बोनेट जो है प्रेजेंट होते हैं गैस्ट्रिक जूस के अंदर, ये हेल्प करते हैं इन ल्यूब्रिकेशन और प्रोटेक्ट करते हैं म्यूकोसल एपिथेलियम को, जो कि इनर मोस्ट लेयर है ऑफ द स्टमक, इसको प्रोटेक्ट करते हैं from the highly acidic P H, highly acidic HCl जिसका पीएच है which is about 1.8। यहाँ पर रेनिन जो है वो, रेनिन भी क्या है, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है जो कि हेल्प करता है in digestion of the milk protein. ये जो है वो बच्चों के अंदर ज़्यादातर प्रेजेंट होता है क्योंकि ये मिल्क का digestion में हेल्प कर रहा है, ठीक है। Then तीसरा है स्मॉल इंटेस्टाइन। यहाँ पर हिपैटोपेनक्रियाटिक डक्ट के थ्रू बाइल, पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस जो है फाइनली कहाँ एंटर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। हमने जैसे कि डिस्कस किया कि स्फिंक्टर ऑफ ओडी के मदद से यहाँ पर कॉमन बाइल डक्ट और पेनक्रियाटिक जूस फाइनली रिलीज होता है इनटू दी स्मॉल इंटेस्टाइन। तो यहाँ पर बाइल, पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस, इंटेस्टाइन भी अपना सिक्रीशन करता है एंजाइम का, तो उसका जूस, ये तीनों जो है वो हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट के थ्रू फाइनली रिलीज होता है इनटू दी स्मॉल इंटेस्टाइन। तो pancreatic juice in inactive state, तो पेनक्रियाटिक जूस जो है बेसिकली इनएक्टिव स्टेट के अंदर प्रेजेंट होता है। पहला क्या है, काइमोट्रिप्सिनोजेन, ये भी क्या करेगा, कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने में मदद करेगा, ब्रेक डाउन करेगा कार्बोहाइड्रेट का। Then pro carbo pro carboxy peptidase, इसके नाम से समझ में आ रहा है, तो ये प्रो आ रहा है मतलब ये क्या है, इनएक्टिव स्टेट में प्रेजेंट है, यहाँ पर इसको एक्टिव स्टेट में लाना पड़ेगा। तो प्रो कार्बोक्सी पेप्टिडाई पेप्टिडेज, ठीक है, जहाँ पर भी डेज आ जाता है मतलब ये एंजाइम है। अमाइलेज, ये भी क्या करेगा, कार्बोहाइड्रेट के digestion में मदद करेगा। लिपेसेस जो वो बेसिकली लिपिड्स और कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन्स के digestion में मदद करेगा। न्यूक्लियसेस जो वो न्यूक्लिक एसिड के digestion में मदद करेगा। और ट्रिप्सिनोजेन भी यहाँ पर digestion में मदद करेगा। बेसिकली सबसे पहले क्या होगा, ट्रिप्सिनोजेन जो है वो इलेक्ट्रोकाइनेस की मदद से एक्टिवेट हो जाएगा और कन्वर्ट हो जाएगा इनटू दी ट्रिप्सिन, और ये ट्रिप्सिन जाके दूसरे enzymes of the pancreatic juice को एक्टिव करेगा, ठीक है। तो trypsinogen in the presence of enterokinase activate हो जाता है और कन्वर्ट हो जाता है इनटू दी ट्रिप्सिन, और ये जाके एक्टिवेट करता है दूसरे enzymes of the pancreatic juice, ठीक है। अब यहाँ पर सब उसके बाद डिस्कस करते हैं बाइल के बारे में। तो बाइल जो है वो रिलीज़ होता है डुओडेनम के अंदर by the sphincter of Oddi, जैसे कि हमने डिस्कस किया। बाइल क्या करता है, इमल्सिफिकेशन करता है of the fats and activates lipases, ठीक है। ये क्या करता है, इमल्सिफिकेशन करता है फैट का और लिपेसेस को एक्टिवेट करता है। बेसिकली बाइल के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है, बाइल पिगमेंट प्रेजेंट होता है। Bile pigment are what, bilirubin and biliverdin, these are the bile pigment. Then bile salt, bile salts का काम क्या है, ये एब्जॉर्ब करते हैं फैट को। एंड तीसरा है कोलेस्टेरॉल और चौथा है फोस्फोलिपिड्स। बेसिकली बाइल के अंदर कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता है, ये चीज़ अच्छे से याद रखना। Bile does not contain any enzyme, ठीक है। को, कोई भी बाइल जो है वो एंजाइम प्रेजेंट नहीं, कंटेन नहीं करता है। यहाँ पर चार टाइप के एंजाइम्स, चार टाइप के कंटेंट प्रेजेंट है, that is the bile pigment जो कि बिलीरुबिन एंड बिलीवर्दिन है, then bile salts, then cholesterol and then phospholipids. ये था पेनक्रियाज के बारे में। अब इसके बाद इंटेस्टाइन के बारे में डिस्कस करते हैं। Intestinal mucosal epithelium has the goblet cell, जो कि इनरमोस्ट लेयर है ऑफ द स्टमक, वो गोबलेट सेल कंटेन करते हैं। और जैसे कि हमने डिस्कस किया, goblet cell secretes the mucosa, ये सिंगल सेल है जो कि mucus secrete, sorry mucus secrete करता है, जो कि हेल्प करता है इन लुब्रिकेशन एंड प्रोटेक्ट करता है innermost layer of the stomach को from the highly acidic H C L, ठीक है। The secretion of the brush border cells of the mucosa along with the goblet cells, जो कि क्या इंटेस्टाइनल जूस और, अ, सकस एंटेरिकस कंटेन करता है, जो कि कंटेन करता है various enzymes like the disaccharides, maltose, dipeptidase, lipases and nucleosidase, ये कंटेन करता है। हम यहाँ पर क्या पॉइंट याद रखना है आपको, नोट कि mucus plus bicarbonates from the pancreas protect the intestinal mucosa from the acids. जैसे कि हम डिस्कस कर रहे हैं कि जो म्यूकोस है और बाइकार्बोनेट्स है, ठीक है, ये तो ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है स्टमक को, as well as provides an alkaline medium which has pH of about 7.8 for the enzymatic activities. तो ये एक ऐसा पीएच प्रोवाइड करता है जिसकी वजह से ये प्रोटेक्ट करता है स्टमक को, ठीक है, इनरमोस्ट लाइनिंग को ये प्रोटेक्ट करता है। And the submucosal gland, that is the Brunner's gland, also helps in this. So basically mucus plus car-, bicarbonates from the pancreas protect the intestinal mucosa from acids as well as provides an alkaline medium of P-, pH about 7.8 for the enzymatic activities. And submucosal gland called as the Brunner's gland also helps. हो गया जब ये एच सी एल के साथ मिला। अब ये पेप्सिन क्या करेगा, प्रोटीन को कन्वर्ट करेगा पेप्टोन्स और प्रो-, अ, पेप्टोन्स और प्रोटियोसिस के अंदर। अब ये पेप्टोन्स और प्रोटियोसिस जो है वो ट्रिप्सिन यहाँ पर आएगा, ट्रिप्सिन वी कैन से और, अ, काइमोट्रिप्सिन या फिर कार्बोक्सी पेप्टिडेज यहाँ पर आएगा और ये इसको कन्वर्ट करेगा इनटू द डाईपेप्टाइड्स। मतलब कि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, डाईपेप्टाइड्स, दो पेप्टाइड्स के मॉलिक्यूल यहाँ पर प्रेजेंट है, मतलब ये फाइनल प्रोडक्ट नहीं है। देन उसके बाद सेकंड रिएक्शन है polysaccharide which is a starch, यहाँ पर कन्वर्ट होता है into the disaccharide with the help of amylase. तो यहाँ पर अमाइलेस क्या करेगा, पॉलीसेकेराइड को कन्वर्ट करेगा डाइसेकेराइड के अंदर, मतलब यहाँ पर भी क्या बन रहे, दो मॉलिक्यूल्स बन रहे डाइसेकेराइड, मतलब ये भी फाइनल प्रोडक्ट नहीं बना है। देन नेक्स्ट है fats in the presence of lipases convert होता है पहले ट्राईग्लाइसराइड के अंदर, फिर, फिर से लिपेसेस के प्रेजेंट में कन्वर्ट होता है इनटू द डाईग्लाइसराइड्स, फिर से लिपेसेस के प्रेजेंट में कन्वर्ट होता है इनटू द मोनोग्लाइसराइड, फिर से लिपेसेस के प्रेजेंट में कन्वर्ट होता है into the fatty acids and glycerol, ठीक है। देन तीसरा रिएक्शन है यहाँ पर न्यूक्लिक एसिड जो कि न्यूक्लियोसिस के प्रेजेंट में न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर कन्वर्ट होते हैं, फिर से न्यूक्लियोसिस के प्रेजेंट में न्यूक्लियोसाइड्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है, फाइनल प्रोडक्ट नहीं है। These final steps in the digestion occur very close to the mucosal epithelial cells in the intestine. और ये जो भी फाइनल स्टेप्स हो रही है digestion की, ये बहुत ही ज़्यादा क्लोजली हो रही है to the mucosal epithelial cells of the small intestine, ठीक है।
ये तो फाइनल प्रोडक्ट नहीं है जैसे कि हमने बताया। अब यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस करते हैं कि यहाँ पर डाईपेप्टाइड्स फिर से in the presence of in the presence of dipeptidase finally convert होता है into the amino acid. Now this into the amino acid. फिर माल्टोज जो है in the presence of maltase convert होता है into the glucose plus glucose, this is the final product. Then उसके बाद है lactose, lactose in the presence of lactase convert होता है finally into the glucose plus galactose, this is the final product. Then sucrose in the presence of sucrase convert होता है into the glucose plus fructose. Now this is the final product. तो जो यहाँ पर अब रिएक्शन हो रहे हैं ये सारे फाइनल प्रोडक्ट हो रहे हैं, ठीक है। देन न्यूक्लियोटाइड्स यहाँ पर न्यूक्लियोटाइडेस के प्रेजेंस में न्यूक्लियोसाइड्स के अंदर कन्वर्ट हो रहे थे जैसे कि हमने देखा था, और न्यूक्लियोसाइड जो है वो फाइनली कन्वर्ट हो रहे थे into the sugar plus bases के अंदर in the presence of nucleosidase, ठीक है। जो डाई एंड द मोनोग्लाइसराइड्स है in the presence of lipases finally convert हो रहे हैं into the fatty acids and glycerol, and these reaction break down occur in the duodenum of the small intestine. तो जैसे कि मैंने बताया था कि डुओडेनम के अंदर सबसे ज़्यादा डाइजेस्टिव प्रोसेस होती है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा एंजाइम्स प्रेजेंट है और सबसे ज़्यादा यहाँ पर digestion होता है, ठीक है। Simple absorption takes place in the jejunum and ileum region. तो जो सिंपल Absorption है, सबसे ज़्यादा digestion तो हमने बता दिया कि किसमें होता है, डुओडेनम के अंदर होता है, which is a U shaped. अब सब फिर उसके बाद जो सिंपल Absorption होता है वो किसके अंदर होता है, जेजुनम और इलियम के अंदर होता है। देन अनडाइजेस्टेड फूड और अनएब्जॉर्ब, अनएब्जॉर्ब्ड सब्सटेंस, फिर उसके बेसिकली इसका फंक्शन क्या है कि no digestive activity, large intestine के अंदर कोई भी डाइजेस्टिव एक्टिविटी नहीं होती है। यहाँ पर ये सिर्फ नॉर्मली इसको पास आउट करने का, स्टोर करने का और एब्जॉर्ब करने का थोड़ा बहुत काम करता है। तो यहाँ पर कुछ ही चीज़ें एब्जॉर्ब होती है, absorption of some like water, कुछ वाटर स्मॉल कंटेंट में एब्जॉर्ब हो जाता है, मिनरल्स होता है, सर्टन ड्रग्स यहाँ पर एब्जॉर्ब हो जाते हैं इन दी लार्ज इंटेस्टाइन, लेकिन यहाँ पर कोई भी डाइजेस्टिव एक्टिविटी नहीं होती है। सिक्रीशन ऑफ म्यूकस, यहाँ पर बेसिकली सिक्रीशन ऑफ होता है म्यूकस, क्योंकि ये हेल्प करता है in adhering and lubricating of the waste और अनडाइजेस्टेड पार्टिकल्स। तो इसीलिए यहाँ पर म्यूकस सिक्रीट किया जाता है इन दी लार्ज इंटेस्टाइन, क्योंकि ये अधेयर करके रखता है पार्टिकल्स को, अनडाइजेस्टेड पार्टिकल्स को अधेयर करके रखता है साथ में, और ल्यूब्रिकेट करता है आगे की तरफ of the undigested particles. Undigested और unabsorbed substance called as the faeces, ठीक है। Enter then this finally enter into the caecum, finally enter होता है सीकम के अंदर थ्रू दी इलियोसीकल वेल्व। तो जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पर भी एक गेट प्रेजेंट होता है between the ileo, ileum and the caecum, ठीक है। यहाँ पर भी एक गेट प्रेजेंट होता है। Ileum is the last part of the small intestine and the caecum is the first part of the large intestine. तो इन दोनों के बीच में भी यहाँ पर गेट प्रेजेंट होगा, एक वेल्व प्रेजेंट होगी, that is known as the ileocaecal valve, which prevents the backflow of the faeces matter, faecal matter, ठीक है। तो ये जो अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल है इनका बैक फ्लो प्रिवेंट करती है कौन? इलियोसीकल वेल्व। टेम्पररीली स्टोर होते हैं, फिर finally undigested food temporarily store होता है रेक्टम के अंदर टिल डेफिकेशन, ठीक है। तो ये था सारी इसकी डाइजेस्टिव एक्टिविटी के बारे में। The activities of the gastrointestinal tract are under the neural and the hormonal control for the proper coordination of different parts. तो ये जितनी भी एक्टिविटी हो रही है for the proper coordination of different parts, the sight, smell और the presence of food in oral cavity secretes the saliva. तो जैसे कि मैंने बताया कि कोई भी आपकी अगर फेवरेट चीज़ आपके सामने रखी हो या कोई बात करे तो आपके मुँह में अपने आप मुँह में पानी आने लगता है, राइट। तो इस वजह से आता है क्योंकि आप इजीली डाइजेस्ट, इजीली जो वो स्वेलो कर पाओ चीज़ों को, फूड पार्टिकल्स को, ठीक है। The so the sight, smell और the presence of food in the oral cavity secretion of saliva takes place and the gastric and the intestinal secretion stimulates by the neural signal. और जो यहाँ पर गैस्ट्रिक और इंटेस्टाइनल सिक्रीशन है वो स्टिमुलेट होता है by the neural signals. Neural signals यहाँ पर क्या करते हैं, गैस्ट्रिक और इंटेस्टाइनल सिक्रीशन करते हैं, वाइल जो सलाइवा का सिक्रीशन होता है वो देखने की वजह से, स्मेल की वजह से या प्रेजेंस ऑफ फूड की वजह से होता है, while the gastric and the intestinal secretion ये न्यूरल सिग्नल्स की वजह से होता है। ये न्यूरल सिग्नल स्टिमुलेट होती है और फाइनली फिर गैस्ट्रिक और इंटेस्टाइनल सिक्रीशन होता है हमारे बॉडी के अंदर। Hormonal control of the secretion of the digest juice carried out by local hormones produced by the gastric and the intestinal mucosa. तो यहाँ पर जो भी हार्मोनल कंट्रोल है of the secretion of digestive juice या फिर ये कैरिड आउट होता है by the local hormones produced by the gastric and the intestinal mucosa, ठीक है। तो ये था पूरा इस digestion के बारे में, मतलब गैस ग्लैंड्स के बारे में बेसिकली कैसे ये काम करते हैं। अब यहाँ पर फाइनली बात करते हैं Absorption of digested food के बारे में कि किस तरीके से Absorption होता है डाइजेस्टेड फूड का। The process by which the end products pass through the intestinal mucosa into the blood or lymph. तो जो भी यहाँ पर Absorption हो रहा है ये पास हो रहा है through the intestinal mucosa, intestinal mucosa के थ्रू यहाँ पे फिर पास हो रहा है इनटू दी ब्लड और लिम्फ। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया यहाँ पर जो बहुत सारे लिम्फ वेसल्स और बेसिकली जो लैक्टियल प्रेजेंट है वो क्या करते तो यहाँ पर तीन प्रोसेस के थ्रू ये सारी चीज़ें होती है, that is the active, passive and the facilitate transport. तो वन बाय वन हम इस सारे प्रोसेस को डिस्कस करते हैं। By the simple diffusion small amount of monosaccharide, glucose, amino acid and some electrolytes यहाँ से जो है वो एब्जॉर्ब होते हैं। The passage of the substance into the blood depends upon the concentration gradients, ठीक है। अब यहाँ पर जो पैसेज है ऑफ द सम सब्सटेंस ये डिपेंड करता है किसके ऊपर, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के ऊपर डिपेंड करता है। तो स्मॉल अमाउंट में यहाँ पर मोनोसेकेराइड, ग्लूकोज, अमीनो एसिड्स और कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे कि सी एल माइनस ये इजीली एब्जॉर्ब हो जाता है बाय द सिंपल डिफ्यूजन।
ठीक है, देन फैसिलिटेट ट्रांसपोर्ट। तो ये था सिंपल डिफ्यूजन के बारे में। अब आता, और वी कैन से पैसिव के बारे में। अब बात करते हैं फैसिलिटेट ट्रांसपोर्ट के बारे में। Some substance like fructose in some sorry some substance like fructose uh, और we can say some amino acids are absorb with the help of carrier ions like Na plus. तो कुछ सब्सटेंस जैसे कि फ्रक्टोज हो गया या अमीनो एसिड्स हो गया, ये एब्जॉर्ब होते हैं with the help of carrier ions. ये कैरियर आयंस की मदद से एब्जॉर्ब होते हैं। और हमारे बॉडी में transport of water depends upon the osmotic gradient. ठीक है, याद रखना ये बात कि वाटर का ट्रांसपोर्ट किसके ऊपर डिपेंड करता है, ऑस्मोटिक ग्रेडियंट के ऊपर डिपेंड करता है। ये था फैसिलिटेट ट्रांसपोर्ट के बारे में। अब एक्टिव ट्रांसपोर्ट के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर ये तब होता है जब अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जाना होता है, और अब हम किसी भी चीज़ के अगेंस्ट में जाते हैं ग्रेडियंट होता है और यहाँ पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि अमीनो एसिड मोनोसेकेराइड्स हो गए like glucose electrolytes absorbed into the blood through this. और जो भी अमीनो एसिड से मोनोसेकेराइड्स से जैसे कि ग्लूकोज हो गए, इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, कुछ ये एब्जॉर्ब होते हैं थ्रू द एक्टिव ट्रांसपोर्ट, जो कि अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जाकर एनर्जी यहाँ पर सबसे ज़्यादा लगती है, ठीक है, और फिर एब्जॉर्ब होता है फाइनली, ठीक है। Fatty acids and glycerol insoluble in blood. तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि फैटी एसिड्स और ग्लाइसरॉल इनसॉल्युबल इन ब्लड, मतलब इसको फिर से हमको सिंपल सब्सटेंस के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा, ब्रेक डाउन करना पड़ेगा ताकि सिंपल फॉर्म में आ जाए और फिर फाइनली इसका Absorption हो सके हमारे बॉडी के अंदर। तो यहाँ पर क्या करेगा, so first incorporated into the small droplets called as the micelles, ठीक है। तो ये फैटी एसिड और ग्लाइसरॉल को क्या करेंगे, स्मॉल ड्रॉपलेट्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे, that is called as the micelles, and move into the intestinal mucosa. और फाइनली इसको मूव करेंगे इंटेस्टाइनल म्यूकोसा के अंदर and then reform into the very small protein coated fat globules called as the chylomicrons. तो इसको फाइनली हम कन्वर्ट करेंगे, हमारा बॉडी इसको कन्वर्ट करेगा इनटू द काइलोमाइक्रोन और फिर ट्रांसपोर्ट होगा into the lymph vessel, that is the lacteals in the villi, and these release the absorbed substances into the blood stream. तो इतनी लंबी प्रोसेस होती है फैटी एसिड्स और ग्लाइसरॉल को डाइजेस्ट करने के लिए और एब्जॉर्ब करने के लिए हमारे बॉडी के अंदर। तो बेसिकली ये इजीली इनसॉल्युबल, इजीली सॉल्युबल नहीं होता है हमारे बॉडी के अंदर, they are insoluble in blood. तो इसको दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करके फिर फाइनली लैक्टियल्स के थ्रू एब्जॉर्ब करेंगे and these release the absorb and these releases the absorb substance into the blood stream. Finally इसको ब्लड स्ट्रीम के अंदर रिलीज कर देंगे। Absorption ऑफ डिफरेंट पार्ट्स, तो यहाँ पर Absorption ऑफ डिफरेंट पार्ट्स हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि mouth, starting with the mouth.
जैसे कि बोला गया था कि digestion जो है वो माउथ से ही चालू हो गया था due to the presence of amylase, thirty percent starch mouth के अंदर ही डाइजेस्ट हो जाता है। उसी तरीके से Absorption भी माउथ से ही चालू हो जाता है। यहाँ पर जब कुछ ड्रग्स कांटेक्ट में आते हैं with the mucosa of mouth and the lower side of the tongue, यहाँ पर Absorption चालू हो जाता है, absorbed into the blood capillaries lining them. तो यहाँ पर Absorption हो जाता है by the blood capillaries which is present by the lining the mouth, ठीक है। Then दूसरा है स्टमक। स्टमक का यहाँ पर Absorption होता है, absorption of water, simple sugar and alcohol extraction etcetera. तो इन सारी चीज़ों का स्टमक के अंदर Absorption होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर सबसे ज़्यादा Absorption होता है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर digestion भी होता है और Absorption भी, दोनों चीज़ें यहाँ पर ज़्यादा होती है क्योंकि सिक्रेशन ऑफ एंजाइम सबसे ज़्यादा होता है। यहाँ पर ईजिली ब्रेक डाउन हो जाता है फूड पार्टिकल सिंपल सब्सटेंस के अंदर और इसलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा Absorption भी होता है। तो यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर मैक्सिमम Absorption होता है। Principal organ for absorption of nutrients, तो इसको प्रिंसिपल ऑर्गन बोला जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन को of for the absorption of nutrients. Digestion is completed here, यहाँ पर कंप्लीट digestion हो जाता है। Final product of digestion that is the glucose, fructose, fatty acid, glycerol and amino acid. ये क्या है, सारे फाइनल प्रोडक्ट है, ये सारे एब्जॉर्ब होते हैं through the mucosa into the blood stream and lymph. तो ये सारे जो एंड प्रोडक्ट्स है ये एब्जॉर्ब किए जाते हैं म्यूकोसा के through into the blood stream and lymph. तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन की बात है, याद रखना स्मॉल इंटेस्टाइन को प्रिंसिपल ऑर्गन बोला जाता है for absorption of nutrients. Then finally आता है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होगा, absorption of water, small minerals and drug takes place. यहाँ पर इन सारी चीज़ों का Absorption होगा इन द लार्ज इंटेस्टाइन। अब कुछ डिसऑर्डर्स के बारे में डिस्कस करते हैं यहाँ पर। Finally this is the last topic. Basically होता क्या है, inflammation of intestinal tract is most common due to the bacterial और वायरल इन्फेक्शन। तो यहाँ पर इन्फ्लामेशन, जख्म बोल सकते हैं, इन्फ्लामेशन मतलब जख्म हो जाता है यहाँ पर। तो inflammation of intestinal tract, intestinal tract का ईजिली यहाँ पर इन्फ्लामे इन्फ्लामेशन हो जाता है, जख्म हो जाती है यहाँ पर ड्यू टू द बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन की वजह से यहाँ पर इंटेस्टाइन ट्रैक्ट के अंदर ईजिली इन्फ्लेमेशन हो जाता है, which is the most common, ठीक है। Infection are caused by the parasites. तो ऐसा किसकी वजह से होता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ parasites of intestine like the tape worm, round worm, thread worm, hook worm, pin worm, ये सारे ऐसे वर्म्स हैं जो कि हमारे इंटेस्टाइन के ऊपर डायरेक्टली अटैक कर सकते हैं। वहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा हार्म कॉज कर सकते हैं, मतलब ऐसा सिचुएशन होगा जिसके अंदर ये अगर गलती से इसका एक भी एंटर हो गया हमारे इंटेस्टाइन के अंदर तो उस एक एग से उस एक टैप वर्म या राउंड वर्म समझ लो, वो एक जो है वो बहुत सारे एग्स रिलीज़ करेगा, वो बहुत सारे एग से बहुत सारे फिर टेप वर्म रिलीज बन जाएंगे और वो बहुत सारे टेप वर्म फिर फिर से बहुत सारे एग्स रिलीज़ करेंगे और फाइनली हमारे इंटेस्टाइन को पूरी तरीके से ब्लॉक करेंगे। और ऐसी सिचुएशन होगी जिसके अंदर अगर पर्सन खाना भी खाता है तो पूरा खाना ये खा जाएगा इंटेस्टाइन के अंदर और पर्सन को डेफिकेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। दूसरा ये कि उसका पेट भारी का भारी ही रहेगा, मतलब।
करते हैं ह्यूमन बॉडी को, ठीक है, इसलिए बच के रहो, हाइजीन मेंटेन करो। देन दूसरा डिजीज़ है यहाँ पर जॉन्डिस। जॉन्डिस तब होता है जब लिवर को अफेक्ट होता है, ठीक है। Liver, when liver is affected skin and eye turn yellow. यहाँ पर पता होगा आपको कि जॉन्डिस के अंदर स्किन की जो वाइट पार्ट है, स्किन जो है और आई का जो वाइट पार्ट है वो येलो हो जाता है due to the deposition of the bile pigment, क्योंकि यहाँ पर डिपोजिशन हो जाता है बाइल पिगमेंट का। तीसरा है यहाँ पर वॉमिटिंग। वॉमिटिंग के अंदर क्या होगा, ejection of stomach contents through the mouth. तो इसमें क्या होगा, उल्टी गंगा बहेगी, ठीक है। बेसिकली फूड को तो नीचे की तरफ डाइजेस्ट होना चाहिए, नीचे की तरफ बहना चाहिए, लेकिन वॉमिटिंग में क्या होता है कि ऊपर माउथ के थ्रू बाहर आ जाता है फूड। तो this reflex action is control by the vomit centre in medulla. और ये रिफ्लेक्स एक्शन कौन कंट्रोल करता है, वॉमिट सेंटर है एक मेड्यूला के अंदर, वो कंट्रोल करता है। अब feeling of nausea proceeds vomiting, और कंटिन्यूसली वॉमिटिंग से पहले एक फीलिंग ऑफ नोजिया आती है जिसमें फील होता है कि बस अब वॉमिटिंग होने वाली, थोड़ा सा वीक कमज़ोरी जैसा लगता है, चक्कर जैसा लगता है, और फिर वॉमिटिंग जैसी फीलिंग आती है। तो ये मेड्यूला जो है वो कंट्रोल करता है, which is the vomit centre in the brain, ठीक है। ये रिफ्लेक्स एक्शन वहाँ पर कंट्रोल करता है। देन उसके बाद है diarrhoea, sorry diarrhoea is what, basically abnormal frequency of bowel movement. यहाँ पर बोवल का बहुत ही ज़्यादा एबनॉर्मल मूवमेंट होगा, increase in liquidity of the faecal discharge, और यहाँ पर फीकल डिस्चार्ज का लिक्विडिटी ये इंक्रीज कर देगा, that is called as diarrhoea, which reduces the absorption of food, और जिसकी वजह से Absorption ऑफ फूड जो है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। बेसिकली डायरिया जो है वो गर्मियों के सीजन में ज़्यादातर kind of it is a, और वी कैन से एक ऐसी बीमारी जिसके अंदर faeces are retained within the rectum as the bowel movement occurs irregularly. तो यहाँ पर जो है वो फीसेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्टोर हो जाता है रेक्टम के अंदर और डेफिकेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, और यहाँ पर जो बोवल मूवमेंट रहेगा बहुत ज़्यादा इरेगुलर रहेगा। इनडाइजेशन के अंदर क्या होगा, food is not properly digested, obviously उसके नाम से ही समझ में आ रहा है कि इनडाइजेशन में क्या होगा, फूड प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा, leading to the feeling of fullness, तो जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भारी भारी फील होगा, पूरा टाइम पेट भरा हुआ लगेगा, ठीक है, leading to the feeling of fullness. The the cause of inadequate enzyme secretion, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर इनएडिक्वेट एंजाइम सिक्रीशन हो रहा है, एंजाइटी हो रही है, फूड पॉइजनिंग हो रही है, over eating and spicy food. तो ये इसके रीज़न ये हो सकते हैं, इनडाइजेशन के रीज़न। इनडाइजेशन के रीज़न क्या क्या हो सकते हैं, यहाँ पर इनएडिक्वेट एंजाइम सिक्रीशन, एंजाइटी हो सकती है, फूड पॉइजनिंग हो सकता है, ओवर ईटिंग हो सकती है, या फिर स्पाइसी फूड हो सकता है। And yes, finally we finish this chapter. आपको अगर कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट में पूछ लेना या अपने ग्रुप में पूछ लेना अच्छे से। और आज अगर ये आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ आज ही ट्राई करना कि इसको NCERT के अंदर एक बार रीड करें एज अ नोवल, और फाइनली फिर जो भी आप प्रैक्टिस बुक यूज़ करते हो क्वेश्चंस के लिए, उसके अंदर ये चैप्टर को के सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, ठीक है। आपको अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है उसका फ़ोटो भेज के मुझे मैसेज करो, कमेंट करो, ठीक है। अपने डाउट सारे क्लियर करो, टॉपिक फटाफट कवर करते जाओ, ठीक है। All the very best, I am with you. और सारा टाइम जो है वही यूटिलाइज़ करना है हमको बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। All the very best, thank you so much.